हमने अपनी training कंप्लीट कर ली। Tableau में किस तरह से एक story क्रिएट की जाती है ये हमने सीखा। हमने पहले वर्कशीट्स के ऊपर काम किया, हमने हर एक पैरामीटर्स को यूज़ करते हुए, डायमेंशन को यूज़ करते हुए एक story बिल्ड, एक वर्कशीट बिल्ड की। फिर उस वर्कशीट को हमने कन्वर्ट किया टू dashboard और दो dashboard का कॉम्बिनेशन करके हमने एक story बनाई। उस story को इंटरेक्टिव dashboard में कन्वर्ट किया। उस story में हमने मल्टीपल टैब्स हमारे पास आगे। अब अगर ये आपने सेव करना है तो आपने यहाँ पे सिंपली इसको क्लिक करेंगे तो ये आपकी, आपकी जो dashboard है ये सेव हो जाएगा। कहाँ पे सेव होगा? ये Tableau public में होगा, आपको साइन इन करना पड़ेगा। अगर आप ऑलरेडी अकाउंट होल्डर नहीं हैं तो फिर डेफिनेटली आपको साइन अप करना पड़ेगा, sign up with Salesforce, या आप क्रिएट dashboard भी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से क्रिएट न्यू अकाउंट इस तरह से कर सकते हैं और ये आपकी क्लाउड के ऊपर जाके ये रिपोर्ट आपकी सेव हो जाएगी या ये story आपकी सेव हो जाएगी। उसके बाद जब आपने शेयर करना है तो वहीं से आप लिंक कॉपी करें और किसी के साथ भी शेयर कर दें, जिसके पास लिंक है वो आपका dashboard देख सकेगा। इसी तरह से जब हम क्लाइंट के लिए काम करते हैं तो क्लाइंट के लिए भी हम इसी तरह से क्रिएट करने के बाद उसके साथ लिंक शेयर कर देते हैं और वो उसको आ, वो देख सकता है, एम्बेड कर सकता है अपने वेबसाइट्स के अंदर या जैसे भी उसको यूज़ करना चाहे। अब प्रॉब्लम ये है कि कौन सा विजुअल कहाँ पर यूज़ करना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आ, देखें, जब आपके पास number of unique values in a column कम होंगी तो फिर आप यूज़ करेंगे पाई चार्ट। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। अगर आप पाई चार्ट के ऊपर अपना कर्सर लेके जाएं तो ये क्या बताता है कि बॉटम में फॉर हाईलाइट टेबल्स, जब मैं कर्सर लेके जाऊंगा तो आपने इस जगह पे नज़र रखनी है। तो पाई चार्ट में ये कह रहा है कि वन आर मोर डायमेंशंस होनी चाहिए, वन और मोर मेजर्स होने चाहिए, तो आपका पाई चार्ट बन सकता है। तो इस वक्त जो है पाई चार्ट आप बना सकते हैं, इसी को कन्वर्ट कर सकते हैं। उसी इसके बाद जो नेक्स्ट है वो हम कॉलम चार्ट या बार charts की बात करते हैं। तो बार चार्ट में क्या है जी, आप एक मेजर्स ऐड करें तो बार चार्ट बन जाएगा। डायमेंशंस आप ज़ीरो या इससे ज़्यादा कुछ भी डायमेंशंस ऐड करेंगे तो आपका बार चार्ट बन जाएगा। मैप है तो मैप में आपके पास एक जियो होना ज़रूरी है, जियो मस्ट है। आप उसमें एक डायमेंशंस भी ऐड कर सकते हैं या मेजर्स भी ऐड कर सकते हैं। अब ये मेजर्स क्या चीज़ है और डायमेंशन क्या चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डायमेंशन जो है ये बेसिकली आपके वो कॉलम्स हैं जो कि आप रोज़ में यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, या ये आपके जो ऊपर कॉलम है ये सारे डायमेंशंस हैं। जो मेजर्स हैं ये इसके नीचे शो हो रहे हैं। तो आपने मिनिमम इसमें एक डायमेंशन ऐड करनी है जियो के लिए। मेजर्स ऐड कर दें गुड है, नहीं ऐड करते नो नो वरीज। इसी तरह से अगर हम बात करें फॉर फील्ड मैप की तो उसके भी सेम है। टेबल में आपको एक या एक से ज़्यादा डायमेंशंस ऐड करनी होती हैं और एक ही मेजर्स ऐड करना होता है। आप एक भी ऐड कर सकते हैं, मल्टीपल डायमेंशंस भी ऐड कर सकते हैं। फिर ये हीट मैप है। हीट मैप जो है ये भी टेबल की तरह से काम करता है। आपके हर एक जो नंबर है या एक उस टेबल का जो नंबर बनता है उसको एक कलर कोड के जरिए शो कर देता है। सिंपल टेबल है, इसके लिए भी आपको एक डायमेंशन या एक या एक से ज़्यादा मेजर्स की ज़रूरत होती है। अब कुछ यहाँ पर अगर आप देखें तो कुछ ऐसे विजुअल्स हैं जो कि इस वक्त डिम आ रहे हैं। ये डिम वो हैं जो कि हमारी सिलेक्शन के ऊपर काम नहीं करेंगे। अब क्यों नहीं काम करेंगे, तो ज़रा देखें जहां पे लिखा है one or more dimension, one or more measure, उसके नीचे लिखा हुआ है रिक्वायर एटलीस्ट थ्री फील्ड्स। ये टू फील्ड्स पे काम नहीं करेगा, ये थ्री फील्ड्स के ऊपर काम करेगा। इसी तरह से अगर आगे चलें तो for side by side country, इसको भी थ्री फील्ड्स चाहिए। यहाँ पर आ, वो कह रहा है कि लाइन, ये बेसिकली सीरीज है तो इसके लिए डेट की डायमेंशन चाहिए जो कि हमने नहीं ऐड की हुई। यहाँ पर भी डेट चाहिए, इसमें भी डेट चाहिए। जो एरिया चार्ट है इनके लिए भी डेट चाहिए। कॉम्बो चार्ट के लिए आपको डेट चाहिए टाइम सीरीज की, और डायमेंशन जो है वो आप ना भी ऐड करें या एक ये कुछ ऐड कर लें, कोई मसला नहीं है। मेजर्स आपने आप इसमें दो ऐड करेंगे, दो ऐड करेंगे मतलब ये है कि एक आपका टाइम शो होगा यानी कि वो लाइन चार्ट शो करेगा और दूसरा आपका कॉलम चार्ट शो करेगा। उसके बाद स्कैटर प्लॉट्स हैं, तो इसमें आपने दो से लेके चार तक मेजर्स ऐड करने हैं। एक मेजर हमने चूंकि ऐड किया हुआ था इसलिए ये डिम नजर आ रहा है। और उसके बाद नेक्स्ट है हमारा हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम के अंदर हमने क्रिएट अ बिन फील्ड वो करनी है जो कि इस वक्त अवेलेबल ही नहीं है हमारे पास। आ, फिर ये हम कर सकते हैं बॉक्स एंड विस्कर प्लॉट्स, इसके लिए एक या एक से ज़्यादा मेजर्स चाहिए या ज़ीरो या उससे ज़्यादा डायमेंशंस चाहिए। उसके बाद हमारे पास गैंट चार्ट है। गैंट चार्ट यहाँ पर बनाना बहुत आसान है। इसके अलावा बुलेट ग्राफ है और बबल चार्ट है। तो ये सारे वो चार्ट्स हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं अपने Tableau की रिपोर्ट या Tableau का dashboard डेवलप करने के लिए। अब चलते हैं जी अगली वीडियो में, और अगली वीडियो में मैं आपको एक सुपर स्टोर के डेटा के ऊपर कंप्लीट story बिल्ड करके दिखाऊंगा कि किस तरह से ये प्रोजेक्ट करना है। स्टेप बाय स्टेप उसी तरह से मुझे फॉलो कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो काफ़ी लंबी होगी, लेकिन आपने स्टेप बाय स्टेप अगर फॉलो करते जाएंगे तो डेफिनेटली हर चीज़ आप बड़ी आसानी से समझ लेंगे। और उसके बाद आप कोई भी डेटा कैगल डॉट कॉम से ले लें, Tableau के डेटा सेट्स से ले लें और उसके ऊपर आप अपनी story बिल्ड कर सकते हैं।